डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 12D की प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। टॉपिक है काइंड्स ऑफ पैरेललोग्राम। तो बेटा आइए एक्सरसाइज की प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले जो इम्पोर्टेंट की पॉइंट्स हैं उनको थोड़ा रिवाइज करते हैं, समझते हैं। ओके बेटा, चैप्टर में हम क्वाड्रिलेटरल्स को अच्छे से स्टडी कर रहे हैं। जो क्वाड्रिलेटरल होती हैं वो दो टाइप की होती हैं, एक जनरल क्वाड्रिलेटरल और एक स्पेशल क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, तो आज हम स्पेशल क्वाड्रिलेटरल के बारे में अच्छे से समझेंगे। क्वाड्रिलेटरल के बारे में आप जानते ही हैं कि क्वाड्रिलेटरल क्या होती है। Quadrilateral is a closed figure bounded by four line segments. ठीक है, तो बेटा जो स्पेशल क्वाड्रिलेटरल होती हैं उनको हम दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एक है parallelogram type quadrilateral and second है नॉन पैरेललोग्राम टाइप क्वाड्रिलेटरल। ठीक है ना, पैरेललोग्राम को हम लास्ट एक्सरसाइज में डिफाइन कर चुके हैं। एक बार फिर से देखते हैं कि पैरेललोग्राम क्या है। ठीक है ना, पैरेललोग्राम एक ऐसी क्वाड्रिलेटरल होती है जिसमें अपोजिट साइड्स के जो पेयर हैं वो इक्वल होते हैं और पैरेलल भी होती हैं। ठीक है ना, आप देखते हैं कि ये साइड है वो इसके इक्वल भी है और पैरेलल भी है। इसी तरह ये वाली जो साइड है वो इसके इक्वल भी है और पैरेलल भी है। ठीक है ना, opposite sides are equal and parallel. और जो इसके डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। ठीक है, तो बेटा जो पैरेललोग्राम टाइप की क्वाड्रिलेटरल है उसको हम तीन टाइप की फिगर में क्लासिफाई कर सकते हैं। ठीक है ना, जैसे फर्स्ट है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल के बारे में आप जानते ही हैं, ठीक है ना, कि रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं और पैरेलल होती हैं। रेक्टेंगल एक पैरेललोग्राम होती है और एक हर एक एंगल 90 डिग्री का होता है। इसके डायगोनल इक्वल होते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। खास बात ध्यान रखने योग्य है कि इसके डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं लेकिन 90 डिग्री पे नहीं काटते। ठीक है, दूसरी जो पैरेललोग्राम है वो है स्क्वायर। स्क्वायर के बारे में आपको पता ही है कि चारों साइड स्क्वायर की क्या होती है, इक्वल, और एक हर एक एंगल कितना डिग्री का होता है, 90 डिग्री का। ठीक है ना, इसके डायगोनल क्या होते हैं, इक्वल, और डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पे, राइट एंगल पे जो इसके डायगोनल्स होते हैं वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को। ओके, जो यहाँ पे तीसरे टाइप की पैरेललोग्राम है वो है रोम्बस। रोम्बस की चारों साइड क्या होती है बेटा? इक्वल होती हैं, ठीक है ना। और इसके डायगोनल इक्वल नहीं होते हैं, लेकिन एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। आधा डायगोनल इधर आ जाता है और आधा डायगोनल इधर आ जाता है। ये वाला डायगोनल दूसरे डायगोनल को बाइसेक्ट करता है, इसी तरह ये डायगोनल दूसरे वाले डायगोनल को बाइसेक्ट करता है। जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं और 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है ना। ये जो एंगल है ओ पॉइंट पे वो 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री और 90 डिग्री, ठीक है ना। ये केवल रोम्बस में और स्क्वायर में होता है, ठीक है। 90 डिग्री पे जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ओके। अब ये फिगर एक स्पेशल क्वाड्रिलेटरल है लेकिन पैरेललोग्राम नहीं है। Trapezium is not a parallelogram, ठीक है। It is a special type of quadrilateral. अब आप देखिए ए बी सी डी एक ट्रेपीजियम है, ठीक है ना। यहाँ पे आप देखिए कि ये साइड है, इसको अगर आप ए लेते हैं और बड़ी साइड को बी लेते हैं, ठीक है ना, तो ए साइड बी के पैरेलल है। इसमें अपोजिट साइड्स का एक पेयर पैरेलल होता है, इक्वल नहीं होता है, ठीक है ना। A is parallel to B, A is not equal to B, ठीक है। So A B C D is a trapezium. इसी तरह आप देखिए जो काइट होता है वो भी एक स्पेशल टाइप की क्वाड्रिलेटरल होता है, ठीक है ना। P Q R S is a kite, जिसमें आप देखते हैं कि ये साइड इसके इक्वल होती है, ठीक है ना। अपोजिट साइड पैरेलल है बट इक्वल नहीं है, ठीक है ना। और डायगोनल है वो इक्वल नहीं है, लेकिन एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है ना। तो आइए इन प्रॉपर्टीज के साथ एक्सरसाइज 12D की प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, ओके। बेटा 12D का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। The adjacent side DA and AB of parallelogram ABCD are 3 centimeter each. State the measurements of all the sides. What is another name for the figure? आइए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। बेटा इस क्वेश्चन में ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम गिवन है जिसमें एडजेसेंट साइड ए डी और ए बी है, उसकी वैल्यू 3 सेंटीमीटर दी गई है, ठीक है ना। और हम जानते हैं कि जो अपोजिट साइड होती है पैरेललोग्राम की वो क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, ठीक है ना। अगर ये 3 सेंटीमीटर है तो बी सी साइड भी क्या हो जाएगी, 3 सेंटीमीटर। इसी तरह अगर ए बी 3 सेंटीमीटर है तो सी डी साइड भी 3 सेंटीमीटर हो जाएगी, ओके।
तो इसमें आप प्रॉपर्टी लगाएँगे कि जो पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं। तो यहाँ पे जो चारों साइड्स हैं A B, B C, C D और डी ए, वो थ्री सेंटीमीटर के इक्वल हो जाएँगी। ऑल साइड्स आर इक्वल। तो देयरफॉर इस तरह की जो पैरेललोग्राम है ए, क्या होगी? A B C D is a rhombus. तो उसको आप रोम्बस कहेंगे। ओके बेटा, सेकंड क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पे भी एक पैरेललोग्राम आपको गिवन है। मान लीजिए ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जिसमें आपको एडजेसेंट साइड इक्वल दे रखी है, ए बी है वो ए डी के इक्वल है और इंक्लूडेड एंगल 90 डिग्री का दे रखा है, ठीक है ना। तो आप देखेंगे अगर यहाँ पे सारी साइड्स क्या हो जाएँगी, इक्वल हो जाएँगी और हर एक एंगल क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है प्रॉपर्टी जब आप पैरेललोग्राम के लगाते हैं अपोजिट एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है ना। तो सारे ही एंगल 90 डिग्री के हो जाएँगे। तो ये फिगर कौन सी फिगर बन जाएगी, स्क्वायर। ओके, थर्ड क्वेश्चन देखिए, हमें इसमें फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं यूजिंग प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम। हम यहाँ पे फिलअप्स करेंगे। ए पार्ट देखिए, if the diagonals of a quadrilateral bisect each other then it is a parallelogram. तो यहाँ पे क्या वर्ड आ जाएगा, पैरेललोग्राम, ठीक है। इसी तरह थर्ड क्वेश्चन का ये पार्ट देखिए, यहाँ पे एडजेसेंट साइड दे रखी है, एक सेवन सेंटीमीटर है दूसरी टेन सेंटीमीटर है। तो अगर ये टेन सेंटीमीटर है तो उसके सामने वाली साइड भी टेन सेंटीमीटर हो जाएगी, अगर ये सेवन सेंटीमीटर तो ये भी सेवन सेंटीमीटर हो जाएगी। और आपको इसका पैरामीटर निकालना है तो आप क्या करेंगे, जो सारी साइड्स हैं उनकी लेंथ का सम कर लेंगे या फार्मूला लगा देंगे twice of L plus B. अगर आप इसको लेंथ लेते हैं, इसको ब्रेड्थ लेते हैं, तो यही फार्मूला इसमें अप्लाई होने वाला है। Ten plus ten twenty, seven plus seven fourteen, twenty plus fourteen क्या हो जाएगा, थर्टी फोर सेंटीमीटर। तो पैरामीटर क्या आ जाएगा पैरेललोग्राम का, थर्टी फोर सेंटीमीटर या फिलअप। ओके, थर्ड क्वेश्चन का बेटा पार्ट देखिए, यहाँ पे आपको साइड्स की रेशो दे रखी है फोर इज टू फाइव, तो हम साइड्स मान लेंगे फोर एक्स और फाइव एक्स और पैरामीटर गिवन है। तो क्या करेंगे, फार्मूले के इक्वल आप यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे। पैरामीटर आपको दे रखा है फिफ्टी फोर सेंटीमीटर, तो twice of L plus B is equal to perimeter, तो twice of five x plus four x is equal to fifty four, five x four x क्या हो जाएँगे नाइन एक्स, उसका डबल क्या हो जाएगा eighteen x is equal to fifty four. Solve करके एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, तो साइड्स क्या आ जाएगी फोर एक्स, एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व सेंटीमीटर एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन सेंटीमीटर, ये आपकी साइड्स आ जाएँगी। ओके, तो बेटा इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.